नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंख खना उम्योपेथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है आज साथियों हम लोग बात करेंगे मेडिकल टर्म में मरीजों द्वारा सबसे कॉमनली इस्तमाल करने वाले वर्ड के विशय में, शब्द के विशय में और वह है अलर्जी, तमाम मरीज आते हैं डॉक्टर साब अलर्जी हो गई यह अलर्जी हो गई, वो अलर्जी हो गई, ऐसे अलर्जी हो गई, वैसी हो गई, इस चीज से हो गई, उस चीज से हो गई, तमाम लेकिन allergy word उसमें होता है तो आज हम लोग discuss करेंगे allergies के विशे में और आपको बताएंगे कि कैसे आप इससे निप्टें कैसे आप इसका निदान करें सबसे पहले साथियों जान लेते हैं allergy होती क्या है allergy साथियों आपका जो body होता है उसका एक defensive system होता है कभी क्या वक्त आता है कि आपका body हाइपर sensitive हो जाता है तो जब आपका external कोई infection आता है या वो infection नहीं भी होता है कोई भी allergen होता है जो वास्तव में जिसको आपको allergy नहीं कॉस्स करती चाहिए लेकिन आपका immune system उसके लिए hypersensitive response रखता है उस hypersensitive response में जो इस्थितिफपन होती है उसी को allergy कहते है suppose कीजिए किसी को milk product से allergy है तो जब आपसे milk products का intake करा तो जो body का immune system है उसने जो antibodies बना रखे हैं उन्होंने उस पर attack कर दिया और इसको मरीज ने आके गा milk allergy है तो यह जो body immune का hypersensitive response होता है allergen के विरूद में इसी से उस्थित्पन condition को allergy कहते है इसमें सात्यों एक बहुत important बात होती है कि यहाँ जो है कभी बहुत जल्दी develop हो जाता है body में कभी या सालों में होता है एक पार्सियल होता है उस इस्थिती में आपके शरीर में allergy moderate होती है और अगर ज़्यादा response develop हो जाता है पूरी तरह तो इसको ज़्यादा हो जाती है यह जो process होता है बीच का कि allergy develop होने के लिए जो antibodies generate हो रहे हैं उनको जो immune system जो release करता है उनको पूरा develop होने के बीच जो process होता है उसको sanitization कहते है यहाँ एक बहुत time taking process होता है बात कर लेते हैं साथियों इसके symptoms की allergy में साथियों जिस तरह के allergy वैसा symptom अगर आपके जो है वो नेसल allergy है तो चीकों का symptom आ गया अगर आपके articularia है तो इसकिन में आपके बल जा गए अगर आपके मच्छर के काटने से आपके allergy हो जाती तो उस तरह की लाली होगे मच्छर ने काटा और भारी घाओ बन गया भारी इस तरह का different different manifestations होते हैं बात कर लेते हैं साथियों इसका एक symptom में एक इस्टिती और होती है इसको कहते है एनफाइलेक्सिस यहां आपको जानकारी होनी चाहिए यहां एक बहुत life-threatening serious condition medical condition होती है जो कि allergies में होती है जैसे क्या होता है हम लोग आम तोर पर अलर्जी को बहुत हलके में लेते हैं कि allergy है तो है लेकिन allergy के में अगर यहां condition आपके chronic condition developed हो गई तो यहां life-threatening होती है जिसमें आपके unconsciousness भी आ जाती है आप भी होश हो जाते हैं आपका BP भी लो हो जाता है आपको pain बहुत बढ़ जाता है और आपको तकलीफे होती है और एक medical emergency के आप entitled होते हैं तो इस word को अगर आपके किसी भी चीज़ की allergy है तो आप इस word को अवश ध्यान में रखें बात कर लेते हैं साथियों उसके कारणों की इसका कारण साथियों जैसा हमने बताया कि जब आपके कोई allergen आता है आपका body का जो immune system होता है वो उसको बहरी particle एक intruder के रूप में एक दुस्मन के रूप में recognize करता है और आपका immune system IgE जो immunoglobin होते हैं वहाँ antibodies release करते हैं और यह antibody उस vicious infection को पहचानते हैं कभी यहाँ जल्दी पहचान लेते हैं कभी इनको पहचानने में वक्त लगता है कभी महीनों पर कभी सालों का लेकिन यह पहचानते हैं जित्ता जादा पहचानते हैं उतना जादा आपको इसका बुरा response आता है तो जब यहाँ पहचान लेते हैं तो जब भी वो allergen आपके बॉड़िय आप उसके contact में आते हैं तो आपके यहाँ जो antibodies होते हैं यहाँ उसके हमला कर देते हैं और यहाँ ही आपके manifestation के रूप में विभिन विभिन जिस तरह का allergen उस तरह का manifestation उस रूप में आपके सामने आत होता है कभी आपको allergies रही होंगी तो डॉक्टर ने IgE टेस्ट चरूर कराया होगा या immunoglobin होते हैं जो की blood में release होते हैं और यही प्रतिरोज़क छमता जो सरीर की है यही आपका antibody बना के आपको सही करने वाली चीज को कष्ट के रूप में आपके सरीर में दे देते हैं एक allergy की साथियों अब winters हा रहे हैं बच्चों को हम लोग अंडा देने की कोशिश करते हैं क्योंकि अंडे में बहुत protein होता है WHO अंडे को और milk को दो को complete food कहता है milk के बास सबस्यादे nutrition एक में माना जाता है तो एक दिनी की हम लोग बच्चों को कुशिश करते हैं लेकिन अगर एक से किसी को allergy है तो आप क्या करेंगे बस बात यही है कि आप इस बात का वस्तिहान रखें कोई भी दवा जैसे हमने कहा कि इसमें life-threatening condition भी एनफाइल एक्सिस की allergies के साथ involved रहती है इसलिए कोई भी दवा भी ना किसल पूछे ना लीजिएगा पता नहीं कि इस दवा का क्या manifestation हुआ और आपको क्या वहाँ नुकसान पहुचाए पताते हैं सातियों आपको allergy को ठीक करने की कुछ कारगर homeopathic दवाएं homeopathic में बहुत कारगर दवा है एक allergy की सातियों सबसे important दवा homeopathic में जो एक allergy की है वह है करबूवेजिटीपिलिस अगर बच्चे को एक से ऐलर्जी है या बड़े को एक से खाने से ऐलर्जी है है यानि को इन्यों कर खाने चाहिता चाहिता है उसके एंटिबाडी इंच़्ुन के थहा हमला कर देते हैं और इस्टिती बिगरती है तो ठीक करने की बहुत कारगर दबा कार्बो वेजी डेबिलिस है जब आपके कुछ भी खाने पर लूज मोशन आ जाते हो और आपको तक्तीफ होती हो तो drug of the choice कार्बो वेजी डेबिलिस है एक स्टिती सातियों बनती है कि आपके लूज मोशन आ रहे हो और साथ में आपके पेट में दर्द हो एक अलरजी में तो अगर यह स्टिती है तो इसको ठीक करने की उम्रो पहते हैं बहुत कारगर दबा नक्स वो मिका है आप नक्स वो मिका थर्टी दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं इससे आपके पेट का दर्द भी खतम हो जाएगा आपको अंडा खाने पे जो लूज मोशन आ रहे हैं वहाँ भी खतम हो जाएगे और LikeWISE आपके एग अलर्जी भी खतम हो जाएगी एक स्तिती है कि अगर आपके एग अलर्जी हो रही अंडा खाने से अलर्जी हो रही और आपके इस किल में खुज्ली शुरू हो जाती है अगर वहाँ इस्थिति हो साथियों तो उसको ठीक करने के हों में पैसी में बहुत कार कर दवा सलफर है आप सलफर बानियम के तीन खुराग पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली दे दें आप देखेंगे कि आपके जो अंडा खाने पर शरीर में खुजली और जलन है नरोड होती हो और आप बहुत इडिटेशन और एजिटेटिट फील करते हूं अगर यहां इस्थिति हो कि आपको एक खाने पर एक एजिटेशन महसूस होता हो दिमाग में और एक उल्जन पैदा हो जाती हो तो उस इस्थिति को ठीक करने की बहुत कारगर दवा नेट्रम मूराटिकम है आप नेट्रम मूर 1 एम के ठीक तीन खुराग 5-5 मिट के फासले पर वीक लेले आपका जो एक खाने के बाद वामिटिंग है जो मन में एक एजिटेशन और बेचैनी ये वहाँ खतम हो जाएगी और आप खुशी से अंडे का सेवन कर पाएंगे संडे हो या मंडे रोज खाएं अंडे ये दवायती आपके एलर्जी के विशह में अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाटसाइप नंबर 94-786-3903 पर अपनी क्वेरी को वाटसाइप कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपको संतोष ज़नक जवाब दे पाएं उमीद करेंगे इन दमाओं से आपको एलर्जीज में फाइदा हो आपको यह वीडियो साथियों पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को अन्य लोगों को सब्स्प्राइब करने के लिए प्रेजित करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन क्लिक करके सबसे पहले निया वीडियो योही प्राप्ट करते रहिएगा आपका साथियों इतिदेर हमाई साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत बहुत धरनेवाद बहुत बहुत धादुबाद वोट्षल में आपका साथ कर लूंगर कर दो है कर दोंगर कर दो दो है